जय हिंद, स्वागत है आप सबका। और इस वीडियो के माध्यम से कहीं ना कहीं हम लोग ये जानने वाले हैं कि आखिर हमारी राज्य सरकार में लड़कियों की प्रतिशतता मतलब टॉप करने की प्रतिशतता इतनी क्यों ज़्यादा रही है, क्योंकि 22 लड़की ही टॉप करी है। और कारण क्या है, लड़कियां इतना मन लगा कि आखिर पढ़ाई क्या हो, क्यों करती है, रीजन क्या है, सभी चीज़ें जान लीजिए। तो सबसे पहले क्लियर कर देना चाहते हैं कि हम जानते हैं कि bihar board समिति इक्कीस मार्च को अपना रिजल्ट 2023 इंटर का जारी कर दिया है। इस बार बोर्ड ने बोर्ड परीक्षा ने कुल कितने तिरासी पॉइंट सात प्रतिशत रहा, इसके तहत बयासी पॉइंट चौहत्तर प्रतिशत वाणिज्य संकाय परिणाम तिरानवे प्रतिशत और विज्ञान संकाय में तिरासी पॉइंट बानवे प्रतिशत रहा। इन सभी छात्र छात्राओं को विभिन्न योजनाओं के तहत राज्य और केंद्र सरकार द्वारा अलग अलग छात्रवृत्ति का लाभ दिया जाएगा। क्या क्या है जरा सुनते रहिए, अंत तक बने रहिए। हम यही कहेंगे कि जान लेना बेहतर जरूरी है कहीं ना कहीं आपके लिए। ऐसे में अगर ध्यान से देखिए यहाँ पे, ऐसे में अगर आपने साल 2023 में इंटर की परीक्षा पास कर ली है तो जानिए कि कितने स्कॉलरशिप आपको मिलेंगे। बिल्कुल सभी चीज़ें, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, क्या क्या आपको वेरीफाई करना होगा, ए टू जेड सभी चीज़ें हम देखने वाले हैं, क्योंकि इस आर्टिकल में राज्य सरकार, केंद्र सरकार दोनों से प्राप्त होते हैं कुछ ना कुछ, क्या क्या हो सकते हैं ये चलिए अब आगे दिखाते हैं। स्कॉलरशिप के साथ सूची में संलग्न किए जाते हैं दस्तावेज, योग्यता और ऑनलाइन आवेदन की जानकारी आगे आपको बताई जा रही है, बस आगे बने रहिए। आप देख लीजिए पहले तो कितने कितनी राशि मिलती है ये सुन लीजिए। इंटर में अगर फर्स्ट डिवीजन से आप पास किए हैं तो मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के अंतर्गत आपको पच्चीस हज़ार तो पहले बाबू अकाउंट में तड़ातड़ मिल जाएंगे। बालिकाओं को मिलेगा, ध्यान में रखें, बालकों को नहीं मिलेगा, लड़कों को नहीं मिलेगा, ध्यान दीजिए। सेकेंड डिवीज़न अगर आप किए हैं तो आपका बारह हज़ार कोई नहीं रोक रहा, बारह से पंद्रह हज़ार तक आपको मिल सकते हैं। किसी भी कास्ट से है, जनरल है, एस टी है, एस सी है, कोई भी है, कोई फर्क नहीं पड़ता, सबको मिलेगा ये पैसा, ठीक है। बारह से लेकर पंद्रह हज़ार तक मिल सकते हैं अगर सेकंड लिस्ट पे है तो। अगर थर्ड पे हैं, मेगा वृत्ति वाले हैं, मेगा वृत्ति के अंतर्गत आते हैं तो आपके दस से पंद्रह हज़ार आपको आ भी सकते हैं थर्ड डिवीज़न वाले को भी। आप ध्यान दीजिए कि यहाँ पे जो है सेक्टर स्कीम क्या है, सी एस एस, तो ये बारह हज़ार प्रति वर्ष स्नातक स्नातकोत्तर तक के बीस हज़ार, मतलब आपके ग्रेजुएशन करने तक की पढ़ाई भी मिलेगा। बारह हज़ार प्रति वर्ष स्नातक करते हैं तो स्नातक से ऊपर पीजी करते हैं तब बीस हज़ार प्रति साल, मतलब पीजी दो साल के होते हैं और स्नातक तीन साल के, तो स्नातक तीन साल में बारह तीन के छत्तीस हज़ार मिलेंगे आपको। अब पीजी करते हैं तो पीजी दो साल के कोर्स होते हैं जिसमें आपको बीस दूना चालीस हज़ार रुपये मिलेंगे, ठीक है, अकॉर्डिंग टू कोर्स। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे कुछ और इम्पोर्टेंट बात है। मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना जो है बालिकाओं के लिए विशेष रूप से प्रोत्साहन है। क्यों है? क्योंकि राज्य यही चाहता है कि नारी और पुरुष जो होते हैं ना, ये समाज के दो ऐसे पहिया हैं जिनके मिलने से ही कहीं ना कहीं समाज आगे बढ़ता है और लड़कियों का शिक्षित होना जरूरी है हर क्षेत्र में। तो यहाँ पे मुख्यमंत्री कन्या योजना उत्थान योजना के अंतर्गत बालिकाओं के लिए प्रोत्साहन योजना इंटर में उत्तीर्ण सभी वर्ग की अविवाहित बालिकाओं के लिए, ध्यान दीजिएगा अविवाहित बोला है। अविवाहित का मतलब अब ऐसा नहीं कि इंटर कर लिए और ब्याह शादी कर लिए बच्चे पैदा कर रहे हैं, क्योंकि आप शिक्षित होइएगा तभी तो आपको मालूम चलेगा ना कि शिक्षा मतलब जनसंख्या पे क्या प्रभाव पड़ रहा है, हमारे समाज पे क्या नहीं पड़ रहा है। हम शिक्षित हुए, हमारे बच्चे शिक्षित होंगे तो हमारा समाज शिक्षित होगा, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें ज़रूरत है। इसीलिए यहाँ पे अविवाहित बालिका लिखा हुआ, क्योंकि बात सही है, जिन लड़की की शादी नहीं हुआ होता है उन्हीं को मिलता है, बाकी शादीशुदा लड़की को नहीं मिलते हैं। क्लियर होगा, I hope कि इतने बात समझ में आ गए होंगे। इस योजना का लाभ में मेगा सॉफ्ट पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन किए जाते हैं, जिसके बाद हम क्या क्या आपके डॉक्यूमेंट लगेंगे आगे उसकी भी चर्चा हम करना है, बस थोड़ा सा इंतजार कीजिए। बिहार में अब यहाँ पे थोड़ा सा एक लाइन और क्लियर कर देना चाहते हैं, बिहार पोस्ट matric scholarship के अंतर्गत इंटर पास के बाद स्नातक है, स्नातकोत्तर है, आईटीआई है, डिप्लोमा है, इंजीनियर आदि मेडिकल किसी भी चीज़ की पढ़ाई अगर करना चाहते हैं तो अनुसूचित जाति मतलब एस टी एस सी की लड़कियों के लिए विशेष तौर से प्रदान किए गए हैं। छात्र छात्राओं दोनों को एस टी एस सी को मिलेंगे, ठीक है। आगे की अगर और भी पढ़ाई करते हैं तो सरकार आपको देती है, स्कॉलरशिप आपको देती है, जो कि 2000 से लेकर 15,000 तक हो सकते हैं तथा स्कॉलरशिप हर वर्ष दी जाती है। इस योजना का लाभ भी हर वर्ष आपको कहीं ना कहीं मिलते हैं। छात्रों को बिहार पोस्ट matric scholarship के माध्यम से ऑनलाइन करने पड़ते हैं, ठीक है। ये बात आपको होप की आपको समझ में आ गए होंगे। क्या क्या आपके प्रमाण पत्र लगेंगे तो ये सुन लीजिए। अप्लाई करने के लिए आपको आधार कार्ड लगेंगे, बैंक का पासबुक लगेंगे, क्योंकि सब बच्चे के अपना अपना अकाउंट खुल जाते हैं। आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र और शैक्षणिक योजना कि मतलब इंटर के लिए आप स्कॉलरशिप अप्लाई किए हैं या मैट्रिक के लिए या फिर ग्रेजुएशन के लिए, पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए, किसके लिए किए हैं, डिसाइड आपका होना चाहिए। रिसिप्ट बेनिफिट सर्टिफिकेट भी आपको मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आदि आदि देना पड़ता है। अब यहाँ पे समझ लीजिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, इंटर पास 2023 के लिए भी छात्रवृत्ति का पोर्टल खुलो नहीं, चालू नहीं हुआ है, तो बिल्कुल हमारे साथ अगर बने रहिएगा तो हम आपको इसका इंफॉर्मेशन देते रहेंगे। I am sure कि ज़रूर आपको इंफॉर्मेशन करते रहेंगे, हम इन्फॉर्म करते रहेंगे। जिस तरह से भी होगा, जब भी चालू हो जाएगा फॉर्म भराना हम आपको क्लियर कर देंगे, बता देंगे। आप लोग जा कर के अपने नज़दीकी कहीं ऑनलाइन सेंटर में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। दसवीं में अगर फर्स्ट करते हैं तो दस हज़ार, बारहवीं में करते हैं फर्स्ट डिवीजन तो पच्चीस हज़ार, ठीक है। पच्चीस हज़ार छात्र छात्राओं को खाते में जल्द जाएगी राशि, समझ गए। ये 2022 में दे दी गई है, लेकिन यहाँ पे कुछ देख लीजिए, ये दस हज़ार जो है ये मैट्रिक वाले के लिए है। मैट्रिक वाले के लिए बिल्कुल दस दस हज़ार जो आते हैं first second third S T S C के लड़कियों को भी मिलते हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड पे, लेकिन उन्हें जा कर के अप्लाई करने पड़ते हैं। फर्स्ट डिवीज़न का राशि स्वयं सरकार अपने से खुद दे देती है। I hope कि पूरी बातें समझ में आ गई होंगी। अगर किसी प्रकार का कोई डाउट मन में चल रहा है then comment में, या फिर हम लाइव भी रोज़ सात बजे आपके साथ होते हैं, जिस कर प्रकार से भी आपके मन में डाउट चलते हैं you can ask me question. Okay, I hope की बात समझ में आ गया होगा। तो चलिए मिलेंगे अगर और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।